गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम लोग final accounts of companies and managerial remuneration का सेकंड पार्ट यानी Managerial Remuneration प्रबंधकीय पारिश्रमिक टॉपिक डिस्कस करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको फाइनल अकाउंट्स कंपनी के किस तरीके से बनाए जाते हैं, एक इलस्ट्रेशन के थ्रू आपको समझाया था, जिसमें मैंने आपको इंफॉर्मेशन जो सीए जो आपका ट्रायल बैलेंस होता है या जहाँ पे ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करते हैं सीए रफली उससे आप बैलेंस शीट किस तरीके से बनाते हैं बताया था। आज मैं Managerial Remuneration आपको पढ़ाऊँगी। Managerial Remuneration जो है प्रबंधकीय पारिश्रमिक। पहले आप ये जान लीजिए कि प्रबंधक कौन होते हैं। प्रबंधक वो होते हैं जो कंपनी में, कंपनी को चलाते हैं, या मैं ये कह सकती हूँ कि वो कंपनी के डायरेक्टर्स होते हैं। डायरेक्टर्स अलग-अलग तरीके के होते हैं, जैसे independent, dependent, part time, full time, अलग-अलग तरीके के मैनेजर्स को कंपनी को चलाने के लिए, स्मूथ रन करने के लिए, प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, प्रॉफिट जनरेशन के लिए अपॉइंट किया जाता है। तो जो कंपनी के मैनेजर्स हैं, जो कंपनी को चला रहे हैं, वो कंपनी में काम करने के बदले उनको जो, मैं यहाँ पे वेतन शब्द नहीं लूँगी, जो पारिश्रमिक उनको दिया जाता है वो किस तरीके से कैलकुलेट होगा वो हम सीखेंगे, क्योंकि वेतन मंथली होता है, ठीक है। और यहाँ उन कर्मचारियों को दिया जाता है वेतन जो कंपनी में काम करते हैं, लेकिन मैनेजर्स जो आपके डायरेक्टर्स होते हैं वो पारिश्रमिक उनको जो प्रॉफिट में से काम करने के बदले जो दिया जाएगा वो, वो अमाउंट जो है वो पारिश्रमिक कहलाता है। अब इनको फीस के रूप में ये दिया जाता है, सिटिंग फ़ीस या डायरेक्टर्स फीस इनको हम कहते हैं। तो इस संचालकों को जो फीस है वो प्रति सदस्य प्रति बैठक एक लाख से अधिक नहीं हो सकती है, यानी एक बैठक यानी कंपनी की कोई एक मीटिंग हुई तो पर पर्सन यानी पर मैनेजर को एक लाख से ज़्यादा ये नहीं दे सकते। ये हम पढ़ रहे हैं जो रूल मैंने आपको बताया आपकी कंपनीज एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग इसको डिसाइड किया गया है। आपकी स्क्रीन पे आप लोगों को ये वाला पॉइंट दिख रहा होगा, संबंधित वित्त वर्ष वाला, जो एक लाख वाला मैंने पॉइंट बोला वो ये रहा। अब मैं इसके नीचे वाला पॉइंट आप लोगों को बताती हूँ। संबंधित वित्त वर्ष में पर्याप्त लाभ कमाने वाली सार्वजनिक कंपनियों द्वारा देय प्रबंधकीय पारिश्रमिक ये कितना दिया जाता है। प्रॉफिट्स में से सबको देने के बाद मैनेजर्स को इनका रेम्यूनरेशन पारिश्रमिक दिया जाएगा और ये शुद्ध लाभ के ग्यारह प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकता, ग्यारह प्रतिशत से अधिक नहीं दिया जा सकता। किसका? शुद्ध लाभ का। इसका मतलब आपको पहले कंपनी का शुद्ध लाभ कैलकुलेट करना है। तो शुद्ध लाभ कैलकुलेट करने के लिए आपको ग्रॉस प्रॉफिट पता होना चाहिए। ग्रॉस प्रॉफिट में से फिर जो भी एडजस्टमेंट्स करने हैं ऐड और लेस करके वो करेंगे, या फिर आप नेट प्रॉफिट पे आएंगे, फिर उसमें से आप मैनेजर का जो रेम्यूनरेशन है वो अलग कर देंगे।
और डिटेल में मैं थोड़ा आपको अगर बताऊँ तो कंपनी की जो मीटिंग होती है, साधारण सभा हिंदी में जिसको बोला जाएगा, तो कंपनी की मीटिंग में ये डिसाइड होता है कि कब किसको, किस प्रबंधक को कितना पारिश्रमिक दिया जाना है। तो इसका पहला पॉइंट अगर मैं आपको बताऊँ तो कंपनी में कोई डायरेक्टर है पूर्णकालिक फुल टाइम, तो उसको पाँच प्रतिशत से अधिक पारिश्रमिक नहीं दिया जाएगा। ये जो हम पढ़ रहे हैं रेट्स वगैरह, ये आपसे दो नंबर में पूछी जा सकती हैं और ये रेट्स आपको वैसे भी याद रखनी है ताकि जब आप सॉल्व करेंगे तब आपको वहाँ पे ये रेट्स मेंशन नहीं होंगी। किसी क्वेश्चन में गिवन हो भी सकती है लेकिन कहीं कभी नहीं भी देंगे क्वेश्चन में आपको, तो आपको तुरंत क्लिक कर जाना चाहिए कि इस मैनेजर को इससे ज़्यादा का रेम्यूनरेशन नहीं देना है। सेकेंड वाला पॉइंट मैं बात करती हूँ कि अगर कंपनी में एक से अधिक संचालक हों, सेकंड पॉइंट में रीड आउट कर रही हूँ, एक से ज़्यादा हों या पूर्णकालिक हों एक से ज़्यादा, तो ऐसों को ऐसे केस में अगर दो हों तो भी जो टोटल है वो दस प्रतिशत से ज़्यादा नहीं हो सकता। ये दस प्रतिशत यानी अगर एक ही है तो यहाँ पे पाँच प्रतिशत, दो है तो यहाँ पे दस प्रतिशत से ज़्यादा नहीं होगा। तो ये मेन पॉइंट है। उसके बाद मैं आपको थर्ड वाला पॉइंट बता रही हूँ कि जो संचालक हैं वो पूर्णकालिक हों या अंशकालिक हों तो भी शुद्ध लाभ का एक प्रतिशत से अधिक उनको नहीं दिया जाएगा। शुद्ध कर लाभ का एक प्रतिशत से ज़्यादा उनको यहाँ पे सभी सभी अंशकालिकों को, वापस मैं आपको इसको रीड आउट करती हूँ। थर्ड वाला पॉइंट हम पढ़ रहे हैं, प्रबंध संचालक एवं पूर्णकालिक संचालक के अतिरिक्त जो अन्य समस्त संचालक हैं, यानी कि सभी अंशकालिक संचालकों को यदि कंपनी में प्रबंध संचालक, पूर्णकालिक संचालक अथवा प्रबंधक हो तो कुल मिलाकर शुद्ध लाभ का एक प्रतिशत से अधिक पारिश्रमिक यहाँ पे नहीं दिया जाता। ठीक है, उसके बाद हम फोर्थ पॉइंट देखते हैं। कंपनी में प्रबंध संचालक, पूर्णकालिक संचालक एवं प्रबंधक में से कोई भी नहीं होने पर, अगर इनमें से कोई भी नहीं है तो भी आप अधिकतम तीन प्रतिशत से ज़्यादा किसी अन्य को नहीं दे सकते हैं। ये शुद्ध तीन प्रतिशत का अधिकतम पारिश्रमिक आप नहीं दे सकते हैं। ठीक है, तो इन पॉइंट्स को आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। एक इलस्ट्रेशन के थ्रू मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से Managerial Remuneration कैलकुलेट किया जाता है। उससे पहले हम ये देखते हैं कि किस तरीके Managerial Remuneration कैलकुलेट करने के लिए हमें जिस प्रॉफिट की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि ये जो प्रतिशत से यहाँ पे परसेंटेजेस दे रखे हैं वो आपको प्रॉफिट्स के ऊपर लगानी है, तो जिस प्रॉफिट की आपको ज़रूरत पड़ेगी वो किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है वो हम इसमें देखेंगे। तो ग्रॉस प्रॉफिट स्क्रीन पे दिख रहा है आपको, gross profit as normally computed, जो ग्रॉस प्रॉफिट आपको क्वेश्चन में गिवन होगा उसमें आपको कुछ आइटम्स हैं जो ऐड करने हैं और कुछ आइटम्स हैं जो आपको लेस करने हैं, फिर आपको नेट प्रॉफिट यहाँ पे मिल जाएगा। तो जो ग्रॉस प्रॉफिट है, देखिए फर्स्ट पॉइंट ऐड वाले आइटम मैं आपको बता रही हूँ, subsidies and bounties received from government. Gross profit है, सब्सिडीज बाउंटीज जो है यानी छूट जो मिलती है वो हमारे प्रॉफिट को बढ़ाती है, तो वो हम यहाँ ऐड कर देंगे। इसी का सेकंड पॉइंट जो है all other incomes of company except, जो अब मैं पॉइंट रीड आउट करूँगी उनको छोड़ के कंपनी की जो भी इनकम होती है वो हम ग्रॉस प्रॉफिट में जोड़ देंगे। कुल मिला के प्रॉफिट को बढ़ाने वाली चीज़ें यहाँ पे आ जाएंगी।
जैसे कि premium on issue of shares and debentures होगा तो आप इसको नहीं लेंगे। Profit on reissue share reissue oblique sale of forfeited share होगा, नहीं लेंगे। All capital profit and capital expenses नहीं लेंगे, हमें केवल सामान्य चीज़ें लेनी है और कैपिटल प्रॉफिट जो होंगे वो यहाँ पे आप नहीं लेंगे। उनमें से फिर आप ये लेस करेंगे यहाँ पे। All expenses except the following, यानी इनको आपको नहीं लेना है। टैक्सेस, अब कॉर्पोरेट टैक्स, प्रोविजन टैक्स, आपको इनको हटाना है। Ex gratia payment to employees, यानी कि कोई कंपनसेशन दिया जाता है एम्प्लॉयज़ को तो वो। All capital expenses, return of goodwill and fictitious assets, transfer to reserve, propose dividend, interim dividend, incentives under available under income tax act. तो इन सब ये फॉर्मेट आप देख लीजिए, इसको आप अपनी कॉपी में नोट भी करना और इस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग ही आपको ग्रॉस प्रॉफिट कैलकुलेट करना है। एक दो बार आप प्रैक्टिस करेंगे तो यह फॉर्मेट आपको लर्न हो जाएगा। इसी फॉर्मेट का एक ऑल्टरनेटिव मेथड भी है। हमने जो फर्स्ट फॉर्मेट स्टडी किया था, ये ग्रॉस प्रॉफिट से शुरुआत हुई थी इसकी। जो फर्स्ट लाइन है वो शुरुआत होगी ग्रॉस प्रॉफिट से। इसका ऑल्टरनेटिव मेथड हम हम ये जो प्रॉफिट कैलकुलेट कर रहे हैं वो कैलकुलेट कर रहे हैं अंडर सेक्शन 198। ये ऑल्टरनेटिव मेथड है, ये हम नेट प्रॉफिट लेके यहाँ पे profit as per P N L account लेके हम यहाँ पे शुरुआत करेंगे। इसमें हम ऐड करेंगे charges in P N L account, if any found charge in the given for P N L statement. आपकी जो भी P N L account loss statement में जो भी चीज़ें ऐड होने वाली है ऐड करेंगे। फर्स्ट पॉइंट फिर इसमें ऐड करेंगे आप Managerial Remuneration का। अगर आपको क्वेश्चन में ये दे रखा है कि जो प्रॉफिट है वो Managerial Remuneration उसमें इंक्लूड होगा, उसके बाद आपको प्रॉफिट कैलकुलेट करना है, तो आप इस तरीके से उसको फॉलो करेंगे। प्रोविजन फॉर टैक्स है, all capital expenses and losses हैं, आप ऐड कर लेंगे यहाँ पे। ऑपोजिट है ये जो फॉर्मेट हमने पहले देखा उसको ऑपोजिट है। Return of goodwill and fictitious assets, ex gratia payment to workers, ये सब चीज़ें हमें वहाँ छोड़नी थी और इस वाले फॉर्मेट में हमें इसको इंक्लूड करना है। ऐड कर देंगे सब्सिडीज एंड बाउंटीज, लेस कर देंगे ऑल कैपिटल प्रॉफिट्स, तो आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिल जाएगा for calculation of Managerial Remuneration. थोड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा अभी आपको, क्योंकि मैं आपको ओनली पॉइंट्स रीड आउट करके बता रही हूँ क्या आएगा क्या नहीं आएगा। अब जब हम इलस्ट्रेशन के थ्रू इसको समझेंगे तब आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी। जो आपके Managerial Remuneration है वो कितना कितना दे सकते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। ऋणात्मक अथवा पाँच करोड़, अगर आपकी पूंजी, आपकी जो कैपिटल इफेक्टिव कैपिटल अगर वो पाँच करोड़ से कम हो तो अधिकतम कितना रेम्यूनरेशन दे सकते हैं आप, तीस लाख का। पाँच करोड़ से सौ करोड़ के बीच में हो तो आप कितना देख सकते हो, फोर्टी टू लाख का। और सौ करोड़ और ढाई सौ करोड़ से हो तो साठ लाख तक का आप अधिकतम दे सकते हैं। और ढाई सौ करोड़ से ऊपर हो, इफेक्टिव कैपिटल की मैं बात कर रही हूँ, प्रभावी पूंजी की, तो साठ लाख प्लस ढाई सौ करोड़ के रुपए से अधिक प्रभावी पूंजी का पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट, इन दोनों का योग आप अधिकतम पारिश्रमिक के तौर पे इनको दे सकते हो।
ठीक है, अब इसी में मैं यहाँ पे बी वाला पॉइंट रीड आउट कर रही हूँ। कोई भी प्रबंधकीय व्यक्ति कंपनी की प्रतिभूतियों को जिनका अंकित मूल्य पाँच लाख से अधिक का धारक नहीं हो अथवा कर्मचारी हो अथवा पिछले दो वर्षों की अवधि में कभी भी संचालक अथवा प्रवर्तकों से संबंधित नहीं रहा हो, चालू वर्ष के प्रासंगिक लाभ के ढाई प्रतिशत के बराबर पारिश्रमिक मिलेगा। ठीक है, तो ऐसे केस में कितना हो जाएगा पारिश्रमिक आपका, जिसके पास पाँच लाख से अधिक नहीं हो शेयर्स कंपनी के और वो किसी और तरीके से कंपनी के डायरेक्टर से रिलेटेड नहीं रहा हो तो ढाई प्रतिशत के बराबर उसको पारिश्रमिक मिल जाएगा। ठीक है, आइए हम इलस्ट्रेशन देखते हैं। On the basis of net profit of, Hindi में भी दे रखा है क्वेश्चन, नीचे आप स्क्रीन पे देखिए लास्ट में। On the basis of net profit of eight lakh ninety one thousand X limited is computed under section one ninety eight in illustration number eight. जो हमने, मैं यहाँ पे डायरेक्ट आपको इलस्ट्रेशन का प्रॉफिट दे रखा है eight lakh ninety one thousand. Calculate the maximum permissible amount of remuneration payable to director under the provision of the company. यहाँ पे आपको gross profit net profit calculate नहीं करना। नेक्स्ट इलस्ट्रेशन जो मैं आपको कल वाले वीडियो में समझाऊंगी उसमें हम ये देखेंगे कि आपका जो ग्रॉस प्रॉफिट है अंडर सेक्शन 198 किस तरीके से कैलकुलेट किया जाएगा। आज हम देखेंगे कि कौन से डायरेक्टर को कितना पारिश्रमिक रेम्यूनरेशन मिलेगा। फर्स्ट पॉइंट दे रखा है, when there is neither manager nor managing director nor whole time director, यानी कि अगर आपकी कंपनी में न तो कोई मैनेजिंग डायरेक्टर है, न कोई होल टाइम डायरेक्टर है, न कोई अंशकालिक डायरेक्टर, ऐसी कंडीशन में आप कितना अलाउ करेंगे पारिश्रमिक, आप कितना देना अलाउ करेंगे। तो मैंने आपको बताया था भी, अगर कंपनी में कोई भी नहीं हो, जो थर्ड पॉइंट हमने पढ़ा था सबसे पहले, उसमें तीन परसेंट दे रखा था कि कंपनी में अगर कोई भी नहीं हो इनमें से तो अधिकतम तीन प्रतिशत दिया जाएगा। Second, when there is one whole time director, अगर एक ही होल टाइम डायरेक्टर है तो पाँच परसेंट हमने पढ़ा था। थर्ड वाला, when there are two whole time directors, अगर दो हों तो पाँच पाँच दोनों का मिला के दस प्रतिशत से अधिक नहीं होगा। लेकिन जो अगर ऐसे में कोई दूसरा पार्ट टाइम काम करता है तो एक प्रतिशत आप उसका यहाँ पे जोड़ देंगे। When there is a manager, fourth वाला point, when there is a manager, अगर मैनेजर हो तो भी आप उसको, केवल मैनेजर हो तो आप उसको एक परसेंट देंगे। प्रबंधक और बी पॉइंट दे रखा है, ऑल्सो कैलकुलेट, मैं हिंदी में भी आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए बी वाला पॉइंट हम पढ़ रहे हैं, ये वाला पॉइंट। यदि कंपनी का में कोई पूर्णकालिक संचालक अथवा प्रबंधक संचालक न हो परंतु चार अंशकालिक संचालक हो तो, यानी कि जब also calculate the maximum permissible remuneration payable to manager if there is neither whole time director nor managing director, न तो मैनेजिंग डायरेक्टर है न होल टाइम डायरेक्टर, लेकिन फोर पार्ट टाइम डायरेक्टर्स हैं, तो ऐसे केस में भी आपका कितना रहेगा, अधिकतम पाँच प्रतिशत रहेगा। ठीक है, तो इसका हम सॉल्यूशन देखते हैं।
फ़र्स्ट पॉइंट जो था हमारा कि कंपनी में केवल प्रबंध या प्रबंध संचालक या पूर्णकालिक संचालक में से कोई भी ना हो, तो eight lakh ninety one thousand जो आपका प्रॉफिट था, तो eight lakh ninety one thousand का थ्री परसेंट यानी अधिकतम आप उसको इस केस में कितना देंगे। दूसरा पॉइंट ये बोल रहा है जब कंपनी में एक ही पूर्णकालिक संचालक हो तो पाँच प्रतिशत का रहता है, ये पाँच प्रतिशत का आ गया, लेकिन इनके साथ साथ एक रेम्यूनरेशन पार्ट टाइम भी है, तो पार्ट टाइम जब एक फुल टाइम है और एक पार्ट टाइम है तो एक फुल टाइम वाले को तो पाँच प्रतिशत मिलेगा प्रॉफिट का और एक पार्ट टाइम वाले को एक प्रतिशत मिलेगा। आप लोग इन चीज़ों को लर्न कर लीजिए, दिमाग में बैठा लीजिए। तो ऐसे केस में यहाँ पे दो अमाउंट निकल के आएँगे और इनका फाइनल टोटल होगा fifty three thousand four hundred and sixty. ये सारा अमाउंट जो है आप प्रॉफिट के ऊपर लगाएँगे। थर्ड पॉइंट ने बोला था जब कंपनी में दो पूर्णकालिक संचालन हो यानी टू होल टाइम डायरेक्टर्स हो तो दोनों का मिला के टेन परसेंट, तो एक eight lakh ninety one thousand का टेन परसेंट और एक पार्ट टाइम कंटिन्यूस चल ही रहा है तो उसका एक परसेंट अलग, यानी पार्ट टाइम डायरेक्टर का अगर फुल टाइम डायरेक्टर हो रहते हैं कंपनी में तो चाहे एक हो चाहे दो हो तो उनके पास उनको एक परसेंट ही देना है। तो यहाँ पे अतिरिक्त एक प्रतिशत जो है आपके पार्ट टाइम डायरेक्टर का जाएगा। तो यहाँ पे जो इन दोनों अमाउंट का टोटल आ जाएगा ninety eight thousand ten rupees. Fourth point में ये बोला कि केवल कंपनी में एक प्रबंधक हो, तो जब केवल एक ही प्रबंधक है यहाँ पे, एक ही पार्ट टाइम डायरेक्टर है ओनली, सॉरी कंपनी में ओनली पार्ट टाइम डायरेक्टर, तो पार्ट टाइम डायरेक्टर का वन परसेंट यहाँ पे फिक्स है, तो पार्ट टाइम डायरेक्टर को हमने यहाँ पे वन परसेंट दे दिया। ठीक है, इसका जो बी पॉइंट था वो ये कह रहा था कि जब कंपनी का प्रबंध का अधिकतम पारिश्रमिक कितना होगा, पाँच प्रतिशत। फोर्थ पॉइंट ने ये बोला था पूर्णकालिक संचालक और प्रबंधक संचालक न हो परंतु अंशकालिक संचालक हो तो कंपनी को अधिकतम पाँच प्रतिशत यानी पाँच प्रतिशत से ज़्यादा कंपनी का सिंगल अगर कोई डायरेक्टर है उस केस में पाँच प्रतिशत से ज़्यादा नहीं जाएगा, तो यहाँ पे आप उसको पाँच प्रतिशत दे देंगे। ऐसे करके यहाँ पे टोटल आएगा चौवालीस हज़ार पाँच सौ का, ये देखिए। तो इस तरीके से पेमेंट किया जाता है डायरेक्टर्स रेम्यूनरेशन का। आज मैंने आपको थोड़ी सी थ्योरी समझाई है और रेट्स आपको दिए हैं, तो रेट्स रेट्स में आपको लर्न करनी है। कल जो हम इलस्ट्रेशन देखेंगे उसमें हम देखेंगे कि किस तरीके से सेक्शन 198 के अंदर आपके प्रॉफिट कैलकुलेट किया जाता है। तो हम फॉर्मेट को कॉपी करते हुए जो दो फॉर्मेट्स है दोनों के अकॉर्डिंग मैं आपको कैलकुलेशन करना बताऊंगी।